हेलो दोस्तों, मेरा नाम अमित है। NDT and quality YouTube channel में आपका स्वागत है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम radiography testing में शील्डिंग कैलकुलेशन देखने वाले हैं। तो आरटी के फील्ड में आप काम करते हैं तो आपको पता होगा कि रेडिएशन से बचने के लिए काफ़ी सारे तरीके होते हैं, जिसमें पहला जो तरीका है वो टाइम है। मतलब कि आप जितना टाइम रेडिएशन के कांटेक्ट में कम आए, मतलब कि टाइम जो है जितना कम हो जाए वो आपके लिए अच्छा है। मतलब कि रेडिएशन जितने टाइम में आपके कांटेक्ट में कम आएगा उतना आप रेडिएशन से बच सकते हैं। दूसरा जो है वो डिस्टेंस है, मतलब कि रेडिएशन से जितना आप दूर है, मतलब डिस्टेंस जितना ज़्यादा है वो आपके लिए अच्छा है, तो आपको रेडिएशन लगने का चांस जो है वो कम हो जाता है, उसका खतरा कम हो जाता है। तीसरा जो है वो शील्डिंग है, मतलब कि जहाँ पे भी रेडिएशन वगैरह का सोर्स है तो बीच में कोई मटेरियल एज अ शील्डिंग तौर पर आप रख देते हैं और ये शील्डिंग जो है वो आपको रेडिएशन से बचाता है। तो यहाँ पे इंडस्ट्री में मोस्ट ऑफली शील्डिंग के तौर पर कार्बन स्टील या कंक्रीट का ज़्यादातर यूज़ होता है, या लीड प्लस कंक्रीट का भी यूज़ हो सकता है। तो आज के इस वीडियो में सपोज़ आप शील्डिंग करते हैं तो वो टाइम पे ये मटेरियल जो है उसका थिकनेस आपको कितना रखना पड़ेगा उसका कैलकुलेशन हम देखने वाले हैं। तो अभी आप radiography testing के फील्ड में काम करते हो या फिर आप बी ई आर सी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इम्पोर्टेंट है, क्योंकि बी ई आर सी के एग्ज़ाम में इस तरह के क्वेश्चन जो है वो पूछे जाते हैं। तो अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। ये वीडियो अपने दोस्तों और कलीग लोगों को शेयर करिए। यहाँ पे ज्वाइन फीचर का यूज़ करके आप हमारे चैनल का मेंबरशिप ले सकते हैं। मैंने बहुत सारे मेंबर एक्सक्लूसिव वीडियो बनाए हैं जिसमें मेनली आपको NDT level 2 का पूरा सिलेबस मिल जाएगा। मैंने NDT के प्रैक्टिकल वीडियो भी बनाए हैं, ठीक है, जिसमें मेनली यूटी के प्रैक्टिकल, लेमिनेशन, वेल्ड स्कैनिंग वगैरह के वीडियो मिल जाएंगे। कोड और स्टैंडर्ड के भी वीडियो आपको मिल जाएंगे जिसका इंटरप्रिटेशन वगैरह मैंने किया हुआ है, जिसमें एक्सेप्टेंस क्राइटेरिया वगैरह आपको मिलेगा। तो ये सब वीडियो का एक्सेस लेने के लिए आप ज्वाइन फीचर का यूज़ कर सकते हैं और मुझे फाइनेंशियली सपोर्ट कर सकते हैं। अभी यहाँ पे सबसे पहले हम ये देख लेते हैं कि शील्डिंग जो है वो क्यों करना पड़ेगा और इसके पीछे का रीज़न क्या है। इंटरव्यू वगैरह में भी आप जाते हो तो ये पूछ सकते हैं कि शील्डिंग क्यों करना चाहिए।
तो shielding is an important aspect of radiography testing as it helps to protect individual from unnecessary radiation exposure. The specific shielding requirements can vary depending on the type of radiography being performed, the equipment being used and the location of radiographic testing. Okay, तो रेडिएशन से बचने के लिए, प्रोटेक्शन के लिए हम शील्डिंग यूज़ करते हैं। और यहाँ पे शील्डिंग जो है वो वेरी हो सकता है, मतलब अलग-अलग हो सकता है। अ, वो किसके ऊपर डिपेंड रहेगा, आप कहाँ पे रेडियोग्राफी, कैसा रेडियोग्राफी कर रहे हैं, एक्सरे है या गामा रेज है, रेडिएशन जो है उसका इंटेंसिटी कितना है, यहाँ पे कौन सा इक्विपमेंट आपने यूज़ किया है, कहाँ पे मतलब लोकेशन क्या है, ये सब फैक्टर है, उसके ऊपर शील्डिंग जो है वो डिपेंड रहता है। तो देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं कि रेडिएशन यहाँ पे है और आदमी जो है वो यहाँ पे खड़ा हुआ है, पर बीच में ये, ये जो दिख रहा है बीच में ये शील्डिंग है। शील्डिंग के तौर पर आप अलग-अलग मटेरियल यूज़ करते हैं, तो उससे क्या होगा कि यहाँ पे हार्मफुल रेडिएशन है, पर शील्डिंग वाला जो मटेरियल है वो एब्सॉर्प्शन होके मतलब रेडिएशन जो है वो सोख लेगा और यहाँ पे आदमी जो है वो काम कर सकता है। तो shielding calculation in radiography testing are use to determine the amount of shielding needed to protect individual and the environment from the harmful effect of ionizing radiation. Okay, तो यहाँ पे रेडिएशन जो रहता है आरटी में भी हम जो रेडिएशन यूज़ करते हैं वो आयोनाइजिंग रेडिएशन होता है। तो शील्डिंग कैलकुलेशन जो रहता है उससे हमको क्या मिलेगा, जो शील्डिंग मटेरियल जो है उसका थिकनेस वगैरह हमको मिलता है, ठीक है। या उल्टा कैलकुलेशन करके आप यहाँ पे कितना रेडिएशन आ रहा है वो भी आप निकाल सकते हैं। तो इससे फाइनली आप इंडिविजुअल जो भी आदमी है उसको प्रोटेक्ट करने के लिए कितना शील्डिंग चाहिए वो आपको पता चलेगा। Calculation take into account the type of radiation being used, energy of the radiation, the distance between the radiation source and individual or environment being protected and the type of shielding material being used. ठीक है, तो ये सब चीज़ जो है वो आपको ध्यान में रखनी है जब भी आप कैलकुलेशन करते हैं। ठीक है, आगे मैं आपको एक कैलकुलेशन है वो करके दिखाने वाला हूँ, उसका फॉर्मूला वगैरह कैसा यूज़ करना है वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो देखिए यहाँ पे शील्डिंग कैलकुलेशन की बात करें तो फॉर्मूला इस तरह से है, I T is equal to I zero divide by two raise to T upon H V T. ये बहुत ही ईजी फार्मूला है और इसका कैसे यूज़ करना है सिंपल तरीके से मैं आपको बताता हूँ। तो देखिए यहाँ पे I T जो है वो ट्रांसमिटेड इंटेंसिटी है, मतलब कि जहाँ पे आप ये शील्डिंग लगाते हैं उसकी बाहर की साइड कितना इंटेंसिटी आपको मिलेगा वो ट्रांसमिटेड इंटेंसिटी है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका इंटेंसिटी जो मिलेगा वो I T आपको मिलेगा। आपने ये शील्डिंग लगा दिया है उसके बाद का इंटेंसिटी है ये। उसके बाद यहाँ पे आई ज़ीरो है, ठीक है, दैट इज़ ओरिजिनल इंटेंसिटी, ठीक है। तो सेम डिस्टेंस पे अगर आपने शील्डिंग नहीं लगाया है सपोज, ठीक है, तो आपको कितना इंटेंसिटी मिलेगा, तो वो आई ज़ीरो है। थिकनेस जो जॉब है उसका थिकनेस है टी जो है वो, मतलब कि आपका जो आप शील्डिंग लेने वाले हैं यहाँ पे, ये जो प्लेट है जो शील्डिंग के तौर पर आपने यहाँ पे सपोज लगाया है, उसका थिकनेस जो है वो आपका टी रहेगा, स्मॉल टी दिया हुआ है। और एच वी टी जो है वो हाफ वैल्यू थिकनेस है, ओके। तो हाफ वैल्यू थिकनेस सभी मटेरियल का सभी सोर्स के लिए अलग अलग होता है। तो यहाँ पे वैल्यू दिया हुआ है। देखिए एग्जाम्पल की हम बात करें तो सपोज हमारा सोर्स इरिडियम 192 सोर्स है, 12 मीटर डिस्टेंस पे सपोज इंटेंसिटी जो है वो कितना है 55.5 milli roentgen per hour, okay. Roentgen जो है वो आपका यूनिट है रेडिएशन का, हवा में जो रेडिएशन है उसका यूनिट रोंजन होता है। उसके बाद यहाँ पे एक और डेटा है, carbon steel weld joint thickness 25 mm, इसका आपको रेडियोग्राफी वगैरह करना है, ठीक है, तो उसका जॉइंट का थिकनेस दिया हुआ है, पर इसका अभी हमें ज़रूरत नहीं पड़ेगा। हाफ वैल्यू थिकनेस दिया हुआ है जो 12.5 mm है, ठीक है। तो कार्बन स्टील जो है उसमें इरिडियम का सोर्स आप यूज़ करते हैं तो उसके लिए यहाँ पे ये हाफ वैल्यू थिकनेस दिया हुआ है। Radiation acceptance limit for non radiation workers, ये क्या दिया हुआ है, 0.15 मिली रोंजन पर आवर। तो इसका मतलब ये है कि यहाँ पे कोई आदमी काम कर रहा है, ठीक है, रेडिएशन वाले एरिया में, तो उसको इतना रेडिएशन लगेगा तो चलेगा, उससे ज़्यादा रेडिएशन उसको नहीं लगना चाहिए। ये सब वैल्यू जो है वो कैसे यूज़ करना है वो मैं आगे, आगे आपको बताता हूँ। यहाँ से रोंजन को मिली रोंजन में कन्वर्ट करने के लिए रिलेशन दिया है, ओके। उसके बाद यहाँ पे लिखा है calculate carbon steel plate thickness if radiation level to be reduce to 0.15 milli roentgen per hour at 12 metre distance, ठीक है। तो यहाँ पे करना क्या है देखिए, सबसे पहले तो यहाँ पे ये आपका सोर्स है, इरिडियम 192 का सोर्स है, ठीक है। 12 मीटर डिस्टेंस पे रेडिएशन इंटेंसिटी कितना है, यहाँ पे दिया हुआ ये आपका 55.5, 55.5 मिली रोंजन पर आवर जो ऑलरेडी दिया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे कोई आदमी खड़ा रहेगा सपोज, उसको इतना रेडिएशन लगेगा, कितना, 55.5 मिली रोंजन पर आवर।
ओके, तो ये चीज़ दिया हुआ है। अभी ऐसा बोल रहा है कि सपोज यही आदमी है, उसको कितना रेडिएशन लगना चाहिए, इतना ही, कितना, पॉइंट फिफ्टीन मिली रोंजन पर आवर, क्योंकि उसका एक्सेप्टेंस लिमिट उतना ही है। ओके, तो अभी इतना कम रेडिएशन चाहिए, ओरिजिनली तो इतना रेडिएशन लगता है, पर हमको कितना चाहिए, पॉइंट फिफ्टीन। ठीक है, तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, हमको यहाँ पे कोई शील्डिंग लगाना पड़ेगा बीच में। तो देखिए शील्डिंग लगाएंगे तो क्या होगा, यहाँ पे डिस्टेंस जो है वो सेम है, इरिडियम 192 का सेम क्यूरी का सोर्स है, पर यहाँ पे बीच में आपने ऐसे शील्डिंग लगा दिया। कार्बन स्टील का शील्डिंग है और कार्बन स्टील का शील्डिंग है, उसका थिकनेस टी है सपोज, और यहाँ पे अभी कोई आदमी खड़ा रहेगा, ठीक है, उसको कितना रेडिएशन लगना चाहिए, पॉइंट फिफ्टीन मिली रोंजन पर आवर। ठीक है, इतना ही रेडिएशन लगना चाहिए। तो ये दो सिचुएशन हुआ, ठीक है ना। तो इसका कैलकुलेशन आपको करना है। अभी यहाँ पे 55.5 जो है ये आपका ओरिजिनल इंटेंसिटी है जो पहले था, मतलब आपने शील्डिंग नहीं लगाया है तब, तो इसको हम आई ज़ीरो लेंगे। आई टी जो है वो आपका ये ट्रांसमिटेड इंटेंसिटी है, ठीक है। आई टी मतलब कि आपने जब भी शील्डिंग लगाया है तो उसके बाद आपको कितना ट्रांसमिटेड इंटेंसिटी मिलता है, ये आई टी है, ठीक है। ये हमारा फॉर्मूला है, उसमें एच वी टी का वैल्यू भी, हाफ वैल्यू थिकनेस भी दिया हुआ है, कितना है 12.5। तो इसमें आप रखना है, देखिए मैं कैलकुलेशन करके आपको दिखाता हूँ। आई टी जो है वो हमारा 0.15 मिली रोंजन पर आवर, आई ज़ीरो जो है वो zero point sorry fifty five point five है, एच वी टी जो हमारा है वो 12.5 है, और टी जो है वो हमें ढूंढना है, मतलब मटेरियल जो है जो एज ए शील्डिंग आप यूज़ करते हैं उसका थिकनेस हमें ढूंढना है। देखिए फॉर्मूला मैं यहाँ पे फिर से लिखता हूँ, I T is equal to I zero divide by two raise to T upon H V T, ठीक है। तो आई टी क्या है आपका 0.15 है, आई ज़ीरो क्या है fifty five point five, okay, two raise to T upon H V T, H V T हमारा क्या है 12.5 है। अभी यहाँ पे दोनों साइड आपको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करना है। देखिए तो two raise to T upon twelve point five is equal to fifty five point five divide by point fifteen, ठीक है। इस तरह से आपको मिलेगा। अभी मैं थोड़ा कैलकुलेशन कर लेता हूँ, fifty five point five divide by point fifteen, okay, ये मेरा होगा 370 मिलेगा मुझे। यहाँ पे two raise to T upon twelve point five, ओके, अभी यहाँ पे ये ऊपर जो वैल्यू दिया हुआ है ये, ठीक है, इसको नीचे लाने के लिए दोनों साइड आपको लॉग लेना पड़ेगा। तो ऐसे मिलेगा, देखिए T upon twelve point five log two is equal to log three seventy. ठीक है, आप लॉग का मैं दो, दोनों वैल्यू निकालूँ तो T upon twelve point five log two का वैल्यू आप निकालोगे ना तो आपको मिलेगा zero point three zero one zero. Log three seventy का वैल्यू जो है वो आपको टू पॉइंट फिफ्टी सिक्स मिलेगा। ओके, तो इसमें से अभी ऐसे कैलकुलेशन होगा, T is equal to twelve point five into two point fifty six divide by zero point three zero one zero. तो टी इज इक्वल टू क्या आंसर मिलता है, ये कैलकुलेशन कर लेता हूँ, अराउंड one zero six point three M M. ठीक है, इतना आंसर मिलेगा। तो यहाँ पे टी का वैल्यू हमें one zero six M M मिला। तो ये जो प्लेट आपने यहाँ पे लगाया हुआ है, ठीक है, कार्बन स्टील का प्लेट, इसका थिकनेस आपको ग्रेटर देन one zero six point three M M रखना पड़ेगा। ठीक है, तो इतना थिकनेस रखेंगे तो यहाँ पे जो आदमी खड़ा है वो काम कर पाएगा, उसको जो एक्सेप्टेबल लिमिट है कितना है उसका पॉइंट फिफ्टी मिली रोंजन पर आवर, उससे कम रेडिएशन उसको मिलेगा। ठीक है, तो इस तरह से ये कैलकुलेशन किया जाता है। अगर आप B A R C level one level two का एग्ज़ाम देते हैं ना तो इस टाइप का क्वेश्चन होता है, काफ़ी इजी कैलकुलेशन है। ऐसे ही डिस्टेंस के कैलकुलेशन भी होते हैं। इसका एक्चुअली मैंने एक सीरीज़ बनाया था, ठीक है, आप हमारे आरटी के प्लेलिस्ट में देखोगे ना तो तीन या चार वीडियो का मैंने सीरीज़ बनाया था, इसमें पूरा कैलकुलेशन वो मैंने डिटेल में बताया है। तो उसमें इनवर्स स्क्वायर लॉ है, टाइम कैलकुलेशन है, ये सब भी मैंने बताया है, तो वो वीडियो भी आप ज़रूर देखिएगा। उसमें यूजी का कैलकुलेशन भी है, जियोमेट्रिक अनशार्पनेस, ठीक है। तो radiography testing का सभी कैलकुलेशन वो वीडियो में मैंने बताया है। ओके, तो आशा करता हूँ आपको ये वीडियो समझ में आया होगा। अगर आपको इसमें कोई डाउट है तो मुझे आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। Okay, thank you.